नमस्त दोस्तों बात करेंगे दोस्तों SBI Cards and Payment Service की दोस्तों सप्टेमबर के अंदर 800 के लेवल को दोस्तों स्टोक ने टच किया यहाँ पर रजिस्टन्स था बहुत बड़ा जो हमने पिछले वीडियो में बताया था और कंटिन्यूजली दोस्तों यहाँ पर से प्रोफिट इन्वेस्टरों के जिन्होंने दोस्तों 500 के आसपास से दोस्तों बाइंग की थी वो लोग तो दोस्तों यहाँ पर माला माल रहे बट दोस्तों रिटेल इन्वेस्टर जितने भी है उन लोगों के पेसे दोस्तों यह स्टोक में फस गए है तो अभी यहाँ पर क्या करना च तो अभी दोस्तो वेसे company profitable है गबराने की जरूरत नहीं है बट फिर भी दोस्तो इसका एक strong support zone मैं आपको बता देता हूँ इसका दोस्तो एक strong support zone है दोस्तो 720 से 730 के आसपस का अगर वापिस यहाँ पर आके support लेके bounce back करता है तो दोस्तो वापिस आपको दोस्तो यहाँ पर 800 के आसपस जाता हुआ नजर आ सकता है बाकी दोस्तो अभी दिवाली आ रही है दिवाली में क्या होगा तो दोस्तो दिवाली में लोग shopping करेंगे shopping करने के लिए यहाँ पर SBI के cards घरक जो भी है वो दोस्तो card use करेंगे और दोस्तो company को benefits होगा benefits होगा तो क्या होगा benefits होगा त तो दोस्तो कुछ IPO होने के बाद return तो नहीं दिया है बट दोस्तो यहाँ पर swing trading के अंदर अच्छी खासी moment दिखाई है दोस्तो stock ने दोस्तो high बनाया था यहाँ पर देखोगे 2021 के अंदर 1200 के आसपास का stock का high है और continue वहाँ से profit booking देखने को मिली थी उस time पर और अभी भी यह आपर देखोगे तो high volatility create करता हुआ stock अगर जो continuously growth के साथ अगर वापीस दोस्तो अप ट्रेंड में जाता हुआ नजर आएगा तो 900 का level भी दिखा सकता है continuously तो अपने investor अपने expert की राय ले और feed investment करे जब W pattern बनी थी तब ही हमने बोला था कि 600 के उपर से अगर निकलता है stock तो 800 900 के आसपस जाता हुआ नजर आएगा तो दोस्तों ये कुछ important updates थी इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ बाकी दोस्तों company profitable है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है अपने expert अपने broker से राय लेके investment कर सकते हो और share market की latest जानकरी के लिए channel को subscribe किजे important updates आपको लगातार मिलती अपना है और